Hello friends, आज के इस वीडियो में पढ़ने वाले हैं फैमिली का क्या रोल है socialization में। तो आप सभी को मालूम ही होगा कि फैमिली जो है विद्या, बच्चे का प्रथम विद्यालय इसको माना जाता है। जैसे तो लिखा हुआ समाजीकरण का अर्थ उस प्रक्रिया से है जिसके फलस्वरूप नवजात शिशु आगे चलकर समाज का एक उत्तरदायी सदस्य बनता है। इस प्रक्रिया में सबसे महत्वपूर्ण बात बालक का पालन पोषण कैसे किया जाए कि वह समाज का एक योग्य सदस्य कहलाए। समाजीकरण उन सभी प्रयासों के सामूहिक रूप को बोला जाता है जिसका उद्देश्य यह होता है कि व्यक्ति अपने समाज और संस्कृति में जो मान्यता है उनका अनुकरण करते हुए एक सफल नागरिक बने। अतः कह सकते हैं कि समाजीकरण सीखने की वह प्रक्रिया है जो व्यक्ति को समाज के द्वारा प्रदान की गई सामाजिक संस्कृतियों को ग्रहण करने से है, साथ ही समाज के कर्तव्य का पालन करते हुए समाज का एक क्रियाशील सदस्य बनने से है। सरल शब्दों में बोला जा सकता है कि जिस प्रक्रिया के द्वारा व्यक्ति के सामाजिक व्यक्तित्व का निर्माण होता है उसे समाजीकरण कहते हैं। परिवार से ही बालक सर्वप्रथम समाजीकरण आरंभ करता है। इसी कारण से परिवार बालक का सर्वप्रथम पाठशाला कहा जाता है। परिवार ही वो जगह है जहाँ बालक आदर्श नागरिकता का पाठ सीखता है। सबसे पहले देखेंगे परिवार में माँ का भूमिका क्या होता है। बालक का परिवार में सबसे घनिष्ठ संबंध माँ से होता है। माँ उसे दूध पिलाती है और उसकी देखभाल करती है, और यदि माँ बालक की देखभाल अच्छे से नहीं करती तो उसका प्रभाव यह होता है कि बालक का समाजीकरण उचित प्रकार से नहीं होता। उसके बाद है अधिक लाड़ प्यार। देखा गया है कि परिवार द्वारा आवश्यकता से अधिक प्यार करने से और उन्हें किसी भी प्रकार का कार्य नहीं करने देते, जिस कारण से उनका समाजीकरण रुक जाता है या ठीक ढंग से नहीं हो पाता, जिसके परिणाम स्वरूप बालक बिगड़ जाता है। उसके बाद है माता पिता का आपसी संबंध। बालक के समाजीकरण में माता पिता का विशेष महत्व होता है। जैसे कि देखा गया है कि जिन परिवार में माता पिता का आपसी संबंध अच्छे होते हैं उन परिवार का समाजीकरण उचित ढंग से होता है। इसके विपरीत जिन परिवार के में माता पिता आपस में झगड़ते हैं इसके कारण बच्चों पर इसका बुरा प्रभाव पड़ता है और इससे उनका समाजीकरण विकृत हो जाता है, क्योंकि आपसी लड़ाई झगड़ा के कारण माता पिता बच्चों पर अधिक ध्यान नहीं दे पाते। उसके बाद है माता पिता के बच्चों के साथ संबंध। माता पिता जब बच्चों को उचित स्नेह देते हैं तो उनमें अच्छे सामाजिक गुण पैदा हो जाते हैं, और यदि बच्चों को माता पिता का उचित प्यार और सुरक्षा नहीं मिलता है तो उनका सामाजिक विकास अच्छे ढंग से नहीं होता। वे पूर्ण रूप से माता पिता पर निर्भर हो जाते हैं। इसके विपरीत अगर बच्चों को कम स्नेह या प्यार मिलता है उनमें बदला लेने की भावना विकसित हो जाती है। इस कारण से बालक कई बार बाल अपराधी भी बन जाते हैं।
उसका नेक्स्ट पॉइंट है बच्चों का अन्य संबंधियों के साथ संबंध। परिवार के संबंधियों का भी बच्चे के ऊपर गहरा प्रभाव पड़ता है, जैसे बच्चे का दादा दादी, चाचा चाची, मौसा मौसी तथा अन्य परिवार सगे संबंधियों के साथ संबंध कैसा है। उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट है परिवार की आर्थिक स्थिति। यह भी देखा गया कि अगर पारिवारिक आर्थिक स्थिति अगर ठीक ना हो तो ये भी बालक के समाजीकरण में बाधा पहुंचाती है, क्योंकि बालक के पालन पोषण में बच्चों को वो आर्थिक सुख सुविधा नहीं मिल पाती जो एक अच्छे आर्थिक परिवार के बच्चों को मिलती है। उसके बाद है परिवार की बनावट। असंयुक्त अथवा संयुक्त परिवार तथा असंयुक्त परिवार, ये दोनों ही समाजीकरण को अपने ढंग से प्रभावित करते हैं। संयुक्त परिवार के बालक प्राय सहनशील, कम स्वार्थी होते हैं। दूसरी तरफ असंयुक्त परिवार या छोटे परिवार वाले स्वार्थी होते हैं। तो यही था हमारा टोटल सेवन पॉइंट्स था role of family in socialization process. Next video में नेक्स्ट video में हम यहाँ पे जानेंगे कि टीचर का क्या रोल होता है socialization प्रोसेस में। तो फ्रेंड्स, Video को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। Thanks for watching this video.